So guys giant zombie Hulk ने लॉस सैंटोस में तबाही मचा दी है और इस तबाही को रोकने के लिए हमारे अवेंजर्स भी हमारे पास नहीं है। इसीलिए आज हमारे फ्रैंकलिन को एक मिशन पर भेजा जा रहा है, जिसमें हमारे फ्रैंकलिन को एक new avenger को बनाना होगा और वो new avenger इतना ज़्यादा पावरफुल होगा कि वो इस जायंट ज़ॉम्बी hulk को बिल्कुल भी नहीं छोड़ने वाला है। तो गाइस क्या हमारा फ्रैंकलिन हमारे new avenger को बना पाता है या फिर वो बीच में ही इस ज़ॉम्बी वायरस का शिकार बन जाता है? सो गाइस यार लॉस सैंटोस में अभी तबाही आ चुकी है, क्योंकि यार ज़ॉम्बी hulk ने ना हमारी दुनिया पर काफ़ी खतरनाक वाला हमला कर दिया है। इसीलिए यार अभी मुझे यहाँ पर अपने किसी new avenger को बनाना होगा ताकि यार हम अपनी दुनिया को बचा सके। तो चलो गाइस यार अभी मुझे जल्दी से अपने यूनिवर्स से निकलना होगा। So three two one so alright guys यार, अभी हमें यहाँ पर पता लगा है कि हमें माइकल के घर पर अपना hulk मिलने वाला है। और गाइज यार, हम अपना कोई new avenger बनाए और उसमें यार hulk की पावर नहीं होगी ना तो यार वो काफी कमजोर होगा। इसीलिए अभी मैं यहाँ पर माइकल के घर पर आ चुका हूँ और मेरे साथ यार यहाँ पर shinchan भी है। और ये देखो भाई लोग, मैं आपको बोल रहा था ना कि हमें हमारा hulk यहाँ पर ही मिलेगा और ये यार यहाँ पर ही है। और गाइस यार अभी ना मेरे पास कोई वेपन भी नहीं है, सिर्फ इस कुल्हाड़ी को छोड़कर। तो मैं अभी एक काम करता हूँ, मैं यहाँ पर पीछे से ना hulk पर हमला करूंगा। तो देखते कि यार हमारा ये हमला कैसा रहेगा। सो थ्री टू वन, ये ले hulk. अरे भाई यार मेरा पहला हमला तो काफी खराब था, लेकिन अभी देखो यार हमने यहाँ पर hulk को पूरी तरीके से बेहोश कर दिया है। अरे हाँ फ्रैंकलिन भैया, लेकिन हम अभी hulk भैया का क्या करने वाले हैं? अरे दरअसल shinchan यार अभी ना हम hulk का सीरम लेने वाले हैं और मेरी स्पेशल सीरम वाली गन ये रही, ताकि यार हम ना अभी अपने new avenger को बनाएंगे ना तो गाइज उसमें हमारे hulk का तो सीरम रहना ही चाहिए। तो चलो आ जाओ यार अभी हम अपने hulk के सीरम को लेते हैं। सो थ्री टू वन। अरे फ्रैंकलिन भैया देखो हमारे hulk भैया का सीरम कैसे चमक रहा है। अरे shinchan यार हमारे hulk के पास काफी सुपर पावर है ना, इसीलिए यार जो हमारे hulk का सीरम है ना वो भी देखो गाइज ये कितना ज्यादा पावरफुल है। तो चलो यार इससे पहले कि hulk उठे ना हम जल्दी से इस सीरम को लेकर यहाँ से निकल लेते हैं। तो गाइज अभी हमने यहाँ पर अपने hulk के सीरम को इकट्ठा कर लिया है और मैंने यार इसे अपनी गाड़ी में भी रख लिया है। और यार अभी हम अपने new avenger को बनाने जा रहे हैं ना, तो यार उसमें hulk के साथ साथ हमारे iron man की भी पावर होनी चाहिए। लेकिन यार मुझे पता है हमारा iron man हमें अपनी पावर नहीं देगा, इसीलिए यार मुझे ना उसके एक सूट को चुराना होगा ताकि यार हम अपने इस एक्सपेरिमेंट को सक्सेसफुल कर सके। तो चलो भाई लोग यार अभी हम जल्दी से चलते हैं iron man के पास। तो गाइज अभी हम यहाँ पर अपनी iron man की लोकेशन पर आ चुके हैं एंड यार मुझे यहाँ पर अपना iron man मिलने वाला है, तो उसके लिए यार मैंने ना यहाँ पर अपनी स्पेशल गन को भी रखा था ताकि हम अपने iron man को बेहोश कर सके। और ये देखो यार मेरी ये गन कितनी ज्यादा पावरफुल और बड़ी है और इसकी मदद से मैं यहाँ पर अपने iron man को भी बेहोश कर दूंगा। अरे हाँ फ्रैंकलिन भैया, हमारे iron man भैया काफी ज्यादा पावरफुल है, तो आप उनसे थोड़ा संभल कर रहना। अरे हाँ shinchan यार, मुझे पता है कि यार iron man काफी ज्यादा पावरफुल है, बट ये देखो यार हमारा iron man यहाँ पर किसी एक नए सूट को बना रहा है और इसने यार ये लगभग तैयार भी कर लिया है। सो ऑसम भाई लोग यार, अभी हमारे पास ये सबसे बेस्ट मौका है इस सूट को चुराने का। तो चलो आ जाओ यार, अभी मैं जल्दी से इस सूट को चुराता हूँ। सो थ्री टू वन फायर। ये देखो मैंने iron man को बेहोश कर दिया है और ये उठने की कोशिश भी कर रहा है। भाई यार ये सूट कितना ज्यादा पावरफुल है iron man का, सच में यार। लेकिन हमने भी यार यहाँ पर iron man को पूरी तरीके से बेहोश कर दिया है और इसे ना यार मैं थोड़ा सा और मारता हूँ ताकि ये उठ ना पाए। अरे फ्रैंकलिन भैया देखो हमारे iron man का ये सूट कितना ज्यादा मस्त है। अरे हाँ shinchan यार, ये सूट ना मुझे काफी ज्यादा सही लग रहा है, लेकिन यार ये ना हमारा आई हर्ट का सूट है और यार ये सूट गाइस काफी ज्यादा पावरफुल है। और यार जहां तक मैं जानता हूं ना, iron man ने हमारे इस सूट को एक वॉरियर सूट के रूप में बनाया है और यार ये काफी तगड़ी fight भी कर सकता है। तो चलो गाइस यार अभी मैं जल्दी से इस सूट को पहन लेता हूं। सो थ्री टू वन। सो ओपी भाई लोग यार, अभी हमारे पास यहाँ पर हमारा iron man का ये सूट भी आ चुका है। और यार आप मुझे जल्दी जल्दी एक बार कमेंट में ये बताओ कि यार आपको ये सूट कैसा लगा। shinchan वैसे यार तुझे ये सूट कैसा लगा? अरे फ्रैंकलिन भैया आपका ये सूट ना काफी ज्यादा मस्त लग रहा है और आप इसकी कुछ पावर्स दिखाओ ना। अरे हाँ shinchan यार देख अभी मैं तुझे इस सूट की पावर दिखाता हूँ। और यार ये हमारा वॉरियर सूट है ना, तो ये देखो ये एक कार को कितनी आसानी से उठा लेता है और अभी मैं इसे इसमें फेंक के मारूंगा तो ये देखो ये यहाँ पर किस तरीके से ब्लास्ट हो चुकी है। एंड गाइस यार जो ये हमारे वॉरियर सूट होते हैं ना, इनमें काफी ज्यादा पावर होती है। तो ये देखो यहाँ पर मैं इनका क्या हाल करता हूँ। और यार मैंने तो इस कार का मार मार के देखो क्या हाल कर दिया है। अभी ये कार भाई पूरी तरीके से ब्लास्ट हो चुकी है और मैंने इसे हवा में भी उड़ा दिया है। तो यार मैं अभी यहाँ पर काफी इंसान भाग रहे हैं, तो अभी देखना यार मैं इनका क्या हाल करता हूँ और मैं एक ही पंच के साथ ना यार कितने इंसानों को मार सकता हूँ। तो ये देखो मैंने यहाँ पर काफी ज्यादा तबाही मचा दी है और अभी हमारा ये आई हर्ट सूट काफी ज्यादा गुस्से में भी आ चुका है। तो चलो गाइज यार अभी मुझे ना इस सूट को लेकर अपनी दूसरी दुनिया में जाना है। तो चलो भाई लोग यार अभी हम चलते हैं अपनी दूसरी दुनिया में।
अरे फ्रैंकलिन भैया, अभी हम ये कहाँ पर आ चुके हैं?
अरे दरअसल shinchan यार, अभी हम यहाँ पर santa claus की दुनिया में आ चुके हैं, क्योंकि गाइस यार जो हम अपना new avenger बनाने जा रहे हैं ना, उसमें यार मैं अपने santa claus की पावर डालने वाला हूं। तो देखते हैं कि यार हमारा santa claus यहाँ पर कहाँ हो सकता है। वैसे यार santa claus की दुनिया काफी ज्यादा ठंडी है और यहाँ पर भाई सिर्फ बर्फ ही बर्फ है। अरे लेकिन यार वहां पर ये कौन है? गाइस देखो, मुझे यहाँ पर अपने एक santa claus भी मिल चुकी है और यार ये हमारे black santa claus है। बट यार मुझे ना इतना पता है कि जो हमारे ब्लैक सेंटा है इनके पास काफी खतरनाक खतरनाक वाली पावर है, इसीलिए यार अभी मुझे यहाँ पर इनविजिबल होना पड़ेगा। सो थ्री टू वन।
अरे फ्रैंकलिन भैया, आप ये एक एकदम कहाँ पर गायब हो गए?
अरे दरअसल shinchan यार अभी ना मैं गायब हो चुका हूँ, बट यार तुझे ना मेरी आवाज तो आ ही रही होगी।
अरे हाँ फ्रैंकलिन भैया, मुझे ना आपकी आवाज आ रही है, लेकिन आप मुझे दिखाई नहीं दे रहे हो।
अरे shinchan यार अभी ना मुझे सिर्फ हमारे सब्सक्राइबर्स ही देख सकते हैं, इसीलिए गाइस यार अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया ना तो प्लीज यार एक बार जल्दी जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो ताकि आपको मेरी सभी पावर्स दिख सके। तो चलो यार अभी ये ब्लैक सेंटा भी मुझे यहाँ पर नहीं देख पा रहा है और अभी मुझे इसे बेहोश करना है। सो थ्री टू वन। ये देखो भाई साहब, मैंने black santa claus को पानी में गिरा दिया है और ये अभी भी उठ गए क्या? यार हमारे ब्लैक सेंटा तो यार काफी ज्यादा पावरफुल है और इसी के साथ हमने यहाँ पर इनको बेहोश भी कर दिया है।
अरे हाँ फ्रैंकलिन भैया, हमारे ब्लैक सेंटा बेहोश तो हो चुके हैं, लेकिन प्लीज अभी आप जल्दी से विजिबल हो जाओ।
तो ये ले shinchan यार, अभी मैं विजिबल भी हो चुका हूँ। एंड गाइज अभी हमने यहाँ पर अपने black santa claus को भी बेहोश कर लिया है और यार अभी ना मैं इनका सीरम निकालने वाला हूँ, इसीलिए आ जाओ यार अभी हम अपने black santa claus का और सीरम देखते हैं और देखते हैं कि यार ये कितने ज्यादा पावरफुल है। सो वन टू थ्री।
अरे फ्रैंकलिन भैया ये देखो, हमारे जो black santa claus थे ना, ये भी काफी ज्यादा पावरफुल है, क्योंकि इनके सीरम में से देखो कैसे एनर्जी बाहर आ रही है।
अरे हाँ shinchan यार, हमारे black santa claus भी यार काफी ज्यादा पावरफुल है। तो चलो गाइज यार अभी हमारे पास यहाँ पर हमारे hulk और ब्लैक सेंटा का तो सीरम आ ही चुका है। तो चलो यार अभी हम इस सीरम को जल्दी से लेकर यहाँ से निकल लेते हैं। तो भाई लोग यार अभी ना हमने यहाँ पर अपने ब्लैक सेंटा का सीरम ले लिया है, लेकिन यार इस सीरम की ना सबसे अजीब बात ये थी कि यार जब मैंने इस सीरम को अपनी कार पर रखा तो मेरी कार रेड से एक एकदम ब्लैक में कन्वर्ट हो चुकी है। वरना यार जो ये हमारा रेड iron man का सूट है ना, इसकी ये रेड कार थी, बट यार जैसे ही मैंने इस सीरम को अपनी कार पर रखा ये कार एक एकदम ब्लैक हो गई। वैसे यार आप मुझे ये बताओ कि यार आपको इसका ये ब्लैक कलर कैसा लग रहा है? मुझे तो यार इसका ये ब्लैक कलर ना ठीक लग रहा है, बट जो इसका रेड कलर था वो काफी ज्यादा औसम लग रहा था।
अरे हाँ गाइस यार आप ना जल्दी से कमेंट में ये बताओ कि आपको रेड कलर की कार ज्यादा अच्छी लगती है या फिर ब्लैक की।
अगर आपको ब्लैक अच्छा लगता हो तो ब्लैक लिखना और रेड अच्छा लगता हो तो रेड लिखना।
तो चल shinchan यार, अभी ना हमें जल्दी से यहाँ से निकलना चाहिए, क्योंकि यार अभी हमें अपने यहाँ पर red santa claus को भी ढूंढना है। तो चलो आ जाओ गाइस यार, अभी हम जल्दी से चलते हैं अपने रेड सेंटा की लोकेशन पर। तो गाइस अभी हम यहाँ पर अपने red santa claus की फैक्ट्री में आ चुके हैं और यार यहाँ पर हमारे रेड सेंटा बच्चों के लिए काफी जबरदस्त जबरदस्त गिफ्ट बनाते हैं। इसीलिए यार अभी हमें यहाँ पर अपने red santa claus को ढूंढना होगा, बट यार हमें ना उन्हें काफी आराम आराम से ढूंढना होगा ताकि यार उन्हें पता ना लग जाए कि यार हम यहाँ पर है। तो चलो यार यहाँ पर अभी मैंने अपनी टीयर गैस को निकाल लिया है ताकि यार हम अपने santa claus को बेहोश कर सके। तो shinchan यार अगर तुझे यहाँ पर सेंटा दिखती है ना तो हमें बताना। और ये देखो भाई लोग, मुझे यहाँ पर हमारे santa claus भी मिल चुके हैं। यार santa claus ना यहाँ पर कुछ गिफ्ट बना रहे हैं, तो मैं जल्दी से यहाँ पर टीयर गैस डाल देता हूँ ताकि हमारे सेंटा बेहोश हो जाए। और ये देखो हमारी टीयर गैस का यार सेंटा पर कुछ कुछ असर तो हो रहा है, और मैं यहाँ पर ज्यादा से ज्यादा टीयर गैस डाल लेता हूँ ताकि हमारे santa claus बेहोश हो जाए। तो ये देखो भाई लोग यार, हमने यहाँ पर santa claus का क्या हाल कर दिया है और अभी ये कुछ ही देर में बेहोश भी हो जाएंगे। और ये देखो भाई लोग यार, मैं आपको बोल रहा था ना कि हमारे सेंटा अभी हमारी टीयर गैस से यहाँ पर बेहोश हो जाएंगे, लेकिन यार हमारे सेंटा ना यहाँ पर सिर्फ कुछ ही देर के लिए बेहोश हुए हैं।
अरे फ्रैंकलिन भैया, फिर तो हमें यहाँ से ना कुछ गिफ्ट को उठा लेना चाहिए।
अरे shinchan यार, किसी की चीज को ना ऐसे उठाते नहीं है और ये बैड मैनर्स है यार। तो चलो गाइस यार, अभी ना हमें यहाँ पर अपने रेड सेंटा के सीरम को भी लेना है, तो मैं जल्दी से अपनी गन निकाल लेता हूं और इसी गन के साथ हम यहाँ पर रेड सेंटा का सीरम लेने वाले हैं। So three two one. So alright guys यार, अभी हमारे पास यहाँ पर हमारे सभी सुपर हीरो का सीरम आ चुका है। जैसा कि इसमें हमारे hulk का सीरम है, इसमें हमारे iron man का, इसमें हमारे black santa claus और इसमें हमारे red santa claus का सीरम है। सो यार अभी इन चारों सीरम को मिलाकर मैं एक हमारा जायंट एवेंजर बनाने वाला हूं। तो यार मुझे ना इसमें आप सभी की हेल्प की जरूरत है, क्योंकि भाई लोग यार अभी जो वो zombie hulk है वो हमारी सिटी में काफी ज्यादा तबाही मचा रहा है। तो यार अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज यार एक बार जल्दी जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दो ताकि यार हमारा new avenger बन सके। और यार अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया ना तो यार हमारा ये पूरा का पूरा एक्सपेरिमेंट फेल हो जाएगा। सो प्लीज गाइज यार हमारी हेल्प कर देना। तो चलो यार अभी हम अपने एक्सपेरिमेंट को स्टार्ट करते हैं। So three two one. So awesome guys यार, अभी हमारा new avenger यहाँ पर बनकर तैयार हो चुका है। और यार ये तो हमारा hulk santa claus है। यार हमने यहाँ पर अपने hulk का सीरम नहीं लिया था, इसीलिए देखो हमारा ये hulk santa claus अभी तैयार हो चुका है। और ये यार उस zombie hulk को ना काफी गंदे वाला सबक सिखाने वाला है, क्योंकि यार इसके पास ना हमारे santa claus और hulk दोनों की पावर है। और यार अभी मैं आपको इनकी पावर दिखाता हूं, तो ये देखो ये यहाँ पर कितना बड़ा मिलिट्री का ट्रक था और मैंने यार इसे कैसे हाथ में उठा लिया है। देखो यार अभी इसे मैं कैसे फेंक के मारता हूं। और मेरे जो यहाँ पर पंच है वो तो भाई काफी ज्यादा ही नेक्स्ट लेवल की है। ये देखो मैं यहाँ पर अगर एक भी पंच मार रहा हूं ना तो सारी की सारी गाड़ियां हवा में उड़ती जा रही है। तो यार shinchan तुझे ये हमारा hulk santa कैसा लगा?
अरे FRANKLIN भैया, मैंने ना आज से पहले ऐसा कोई भी अवेंजर नहीं देखा है जो कि इतना ज्यादा पावरफुल हो।
अरे हाँ shinchan यार, वैसे गाइस यार इसके पास hulk और santa claus दोनों की पावर है और मेरे हिसाब से तो यार ये ना उस zombie hulk को काफी गंदे वाला सबक सिखाने वाला है। सो यार आज की हमारी इस वीडियो में हमने अपने new avenger को बनाया है और इनकी पावर को हमने पूरी तरीके से टेस्ट भी कर लिया है। सो यार अभी मैं अपने इस hulk santa claus को हमारी दुनिया में लेकर जाने वाला हूं। तो यार अगर आप इस वीडियो का नेक्स्ट पार्ट देखना चाहते हो तो यार जल्दी जल्दी से कमेंट में एक बार पार्ट टू लिख के हमारी इस वीडियो को लाइक कर दो। तो यार आज की इस वीडियो का हम एम रखते हैं टेन थाउजेंड लाइक, और यार जैसे ही आप हमारी इस वीडियो पे टेन थाउजेंड लाइक करवा दोगे मैं इस वीडियो का नेक्स्ट पार्ट ले आऊंगा।